पोस्टर को लेकर विवादों में आई डॉक्यूमेंट्री फिल्म काली अब मुसीबतों में घिरती नजर आ रही है।
फिल्म काली का जो निर्माण करने के बाद उसका ट्रेलर
मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी मुजफ्फरपुर के न्यायालय में अधिवक्ता सुधीर कुमार ओझा ने फिल्म काली को लेकर परिवार दायर किया है। निर्माता, निर्देशक और एडिटर के खिलाफ कंप्लेन दायर की गई है। मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी की अदालत में अधिवक्ता सुधीर कुमार ओझा ने धारा दो सौ पचानवे, दो सौ सत्तानवे और दो सौ अट्ठानवे के तहत आवेदन दिया है।
फिल्म काली का जो निर्माण करने के बाद उसका ट्रेलर रिलीज किया गया और पोस्टर रिलीज किया गया है, जो
इसमें हिंदुओं की आस्था को ठेस पहुंचाने का आरोप लगाया गया है।
हम बताया जाए क्या है।
फिल्म काली का जो निर्माण करने के बाद उसका ट्रेलर रिलीज किया गया और पोस्टर रिलीज किया गया है, जो सारे यूट्यूब चैनल से लेकर के कई जगह पर यह रिलीज की गई है, जिसमें माँ काली, जो कि हम हिंदुओं का एक महान देवी देवता हैं, जिनको हम लोग पूजते हैं, और उनके जो पोस्टर में जो उनको रूप दिखाया गया है काली के रूप में, जिस तरह से उनको सिगरेट और बीड़ी पीते हुए दिखाया गया है इस फिल्म में, यह जानबूझ करके हिंदुओं की भावनाओं को आघात पहुंचाने, ठेस पहुंचाने के उद्देश्य से यह पोस्टर रिलीज की गई है। उसी को लेकर के मैंने माननीय सीजीएम मुजफ्फरपुर की अदालत में फिल्म मेकर लीना मणिमेकलाई के साथ साथ आशा पुंचक, जो कि एसोसिएट प्रोड्यूसर हैं और लेखक हैं प्रणव सरवन, उनके खिलाफ यह मुकदमा हमने दो सौ पंचानवे, दो सौ संतानवे, दो सौ अंठानवे आईपीसी के तहत दर्ज कराया है और माननीय न्यायालय ने स्वीकार करते हुए 16 जुलाई की तिथि सुनवाई के लिए मुकर्रर की है। हमने स्पष्ट कहा है कि न्यायालय से मांग किया है कि सबसे पहले जो पोस्टर जारी की गई है माँ काली का सिगरेट पीते हुए, उसको वापस कराया जाए और इस पर जो फिल्म के निर्माण में जिस तरह से अश्लीलता माँ काली के रूप में फैलाया गया है उस पर रोक लगे और इन पर कानूनी कार्रवाई हो।
इस मामले को कोर्ट ने स्वीकार करते हुए मामले की अगली सुनवाई की तारीख 16 जुलाई को निर्धारित की है। बता दें कि फिल्म काली का एक पोस्टर जारी हुआ है, जिसमें उन्हें सिगरेट पीते हुए दिखाया गया है, जिसे लेकर पूरे देश में इसका विरोध हो रहा है।
महान देवी देवता हैं जिनको हम लोग पूजते हैं और उनके।
पंजाब केसरी टीवी के लिए मुजफ्फरपुर से संतोष की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।